श्री शिवाय नमस्तुभ्यम मित्रों दोस्तों आप रोज अपने घर में जाडू तो लगाते ही हैं बस उसके साथ ही आपको एक छोटा सा उपाय भी कर लेना है जिससे आपके घर में तरक्की हो आपके घर भी माता लक्षमी का वाश हो जाए मित्रों आमतोर पर आज के समय में हर व्यक्ती धन की वजह से परेशान है हर व्यक्ती को अपना जीवन अच्छा जीने के लिए धन की आवश्यकता होती है मगर दोस्तों आपके घर में कुछ वास्तुदोश होने के कारण कुछ नकारत्मक उर्जा होने के कारण आप धन तो बहुत कमाते हैं, मगर धन आपके पास तिकता नहीं है, किसी किसी के घर में. तो इतनी नकारत्मकता होती है, कि वो अगर धन कमाने के लिए कितनी भी महंत कर ले, मगर वो धन कमा ही नहीं पाता, आपका व्यापर है, मगर अच्छा नहीं चर रहा, आपकी नौकरी है, मगर कभी भी चली जाए इसका डर है, और जो नौकरी से इंकम है, वो भी कम है, कहने क अगर अपना घबराए बस आपको अपने घर से नकारत्मकता को हटाना है, वो कैसे हटेगी उसके लिए आपको बस एक उपाय करना है जो इस वीडियो में हम आपको बताने जा रही हैं। आपको क्या करना है? आपको मित्रों बस ज़ाडू लगाने के बाद बस ये काम करना है? आपको इसके लिए कुछ चीजों की जरूरत पड़ेगी जो की आपके घर में ही मिल जाएंगी आपको उन चीजों में चाहिए सबसे पहले आपको चाहिए थोड़ी सी हल्दी, हल्दी पाउडर सभी के घरों में मिल जाता है, क्योंकि रोज खाना बनाने में यूज होता है, उसके बाद आपको चाहिए एक कोई बरतन लोटा जो आमतोर, पर आप पूजा करते समय इस्तिमाल करते हैं, अगर वो नहीं हो तो कोई और लोटा जो आप रसोई में इस्तिमाल करते हो बस आपको एक लोटा ले लेना है, उस लोटे में आपको थोड़ा सा पानी भर लेना है, साफ पानी, पानी भरने के बाद आपको उस पानी में थोड़ी सी हल्दी डालनी है, हल्दी पाउडर इतना करने के बाद मित्रों आपको एक बाजार से पान की दुकान से आपको एक पान का पत्ता लेना है, पान का पत्ता डंडी वाला ही लेकर आबें, और अगर डंठल वाला ना मिले तो जैसा भी है, ले आए बस पान का पत्ता होना चाहिए, बस अब आपको क्या करना है, आपने लोटे में पानी, भर कर जो हल्दी मिलाई है, पानी में उस हल्दी वाल पानी को आप पान के पत्ते से लेकर घर में ज़ाडू लगाने के बाद साफ सफाई करने के बाद आपको वो पानी पुरे घर में छिड़कना है। आपका जो कोई भी रुका हुआ काम है वो जल्द से जल्द पूरा होगा। बस ये उपाय आप करते रहें जब भी आपको ऐसा लगे के। दोस्तों अगर ये उपाय आपको अच्छा लगा हो तो बस आप इस वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद श्री शिवाय नमस्तु भ्यम।